हाई गाईज थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माई चैनल त्विस्ट अलिफ और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एडवांटेज़ एड लिमिटेशन्स ओफ जॉब कोस्टिंग का जो फॉर्स एडवांटेज है वो यह है कि एक डिपार्टमेंट में अगर एक प्रड़क्ट बन भी रहा है फिर भी हम जब चाहे तब डेली वीकली और जब भी हमारा मन करें तब हम लोग उस पर्टिकुलर जॉब या प्रड़क्ट का जो मटीरियल कोस्ट लेबर कोस्ट और ओवरेट कोस्ट है वो हम लोग उसी पॉइंट ऑफ टाइम पर निकाल सकते हैं उसी पॉइंट ऑफ टाइम पर हमारे पास अवेलेबल होता है जैसे कि यह यह प्रड़क्ट बन रहा है और यह कंप्लीट नहीं हुआ है स्टिल आज के डेट तक में या फिर आज के एक पर्टिकुलर डे में इसमें कितने अमाउंट का मटीरियल यूज हुआ है इसमें जैसे ही हमारा जॉब कंप्लीट हो जाता है हम लोग तुरंत ही हर एलिमेंट का कॉस्ट जो है वह हम लोग इमेडियटली असर्टेन कर सकते हैं विच इस नौट पॉसिबल इन केस ऑफ बैच कॉस्टिंग या फिर प्रॉसस कॉस्टिंग या फिर ऑपरेटिंग जैसे कि कितना हम लोग ओडर्स और डिपार्टिंग की खासियत यह है कि यह हम लोग तुरंत ही निकाल सकते हैं थर्ड पॉइंट में बोल रहा है क्योंकि हम लोग जॉब कॉस्टिंग में जो हम लोग नंबर ऑफ यूनिट्स प्रड्यूस करते हैं वह बहुत ही कम होता है नॉमिनल होता है तो उसके इसमें क्या है हम लोग किसी भी प्रडाक्ड का जो हिस्टॉरिकल कॉस्ट होता है पास्ट पीरियर्ट के लिए उसको लेकर हम लोग नया प्राइस कोड कर सकते हैं for that specific जोब जैसे कि कितना हम लोग ओर्डर्स और डिपार्ट्मेँट्स और मशीन ये सारे statistics को compile करके एक future के लिए production planning कर सकते हैं और वैसे ही similar type के job को complete करने के लिए हमें कितना cost incur करना पड़ेगा ये भी हम लोग easily ascertain कर सकते हैं जो next point है point number D उसमें बोल रहा है the adoption of predetermined overhead rates in job costing necessitates the application of a system of budgetary control of overhead with all its advantages ये बोल रहा है कि जैसे हम लोगोंने यहां पर पढ़ा था last class में कि जो हम लोग overhead का cost है वो हम लोग job costing के case में control नहीं कर सकते हैं तो हम लोग जब उसका budgeting करते हैं एक particular job के लिए उसका जब हम लोग budgeting करते हैं तो उस case में हम लोग क्या करते हैं predetermined overhead rates को हम लोग use करते हैं सो जैसे कि यहां पर हम लोग एक example ले सकते हैं for example this अगर हमें हमारे पास already data available है कि ऐसा ही similar एक मूर्ती बनाने के लिए past records के हिसाब से past period में हमें कितना overhead हमारा use हुआ था कितना overhead हम लोगों ने खर्चा किया था तो हमारे लिए इसका जो overhead का cost है उसको ascertain करना हमारे लिए easy हो जाएगा सो यहां पर भी वही चीजी बोल रहा है कि जब हम लोग एक budget बना रहे हैं किसी product का किसी एक job का तो उस case में हम लोगों को जो predetermined overhead rates होते हैं वो हमारे लिए adopt अगर हम लोग कर लेते हैं तो हमारे लिए चीजें काफी हद तक आसान हो जाती हैं फिफ्थ पॉइंट में बोल रहा है the actual overhead cost हां यह वाला पॉइंट बोल रहा है कि जब आप actual overhead cost के साथ हमारा जो predetermined overhead rates हैं उसको जब आप compare करते हैं तो उस case में उस particular accounting period के लिए जितना भी आपका variance आएगा overhead का वह हम लोग analyze कर सकते हैं जैसे कि last accounting period में हमें इतना हुआ था और इस साल हमें उससे थोड़ा ज्यादा हो रहा है या थोड़ा कम हो रहा है तो वह या तो favor में जा रहा है या फिर adverse में जा रहा है यह हम लोग easily यहां पर देख सकते हैं next point में बोल रहा है spoilage and defective work can be easily identified with specific jobs or products क्योंकि यहां पर हम लोग number of units कम बना रहे हैं तो हमारे लिए जो भी defective work होता है या फिर जो भी थोड़ा बहुत wastage or spoilage हो जाता है वो हमारे लिए identify करना बहुत के जादा easy रह जाता है so यहां पर हमें next point में बोल रहा है job costing is particularly suitable for cost plus and such other contracts where selling prices determined directly on the basis of cost क्योंकि हम लोग job costing में एक ही particular चीज के लिए हम लोग उसका costing कर रहे हैं एक ही unit के लिए कर रहे हैं तो हम में पता है कि इसका cost कितना है तो cost के उपर हम लोग easily एक certain percentage of profit डालके उसका selling price determine कर सकते हैं so यह जो advantages है इसको आपको रटने की कोई जरूरत नहीं है these are common sense इसमें बस यह एक point है which is आपको याद रखने की जरूरत है बाकी सब अपना common sense है अगर आप इसको visualize करेंगे अच्छी तरह से तो यह आपको आसानी से याद रहे जाएगा next point है next topic है हमारा limitations of job costing हम लोगों ने advantages देख लिया अब हम लोग देखने वाले है what are the limitations first limitation क्या बोल रहा है बहुत ज्यादा expensive है obviously expensive है क्योंकि एक unit के लिए अगर हम लोग उसका सारा calculation कर रहे हैं तो obviously it involves more clerical work तो क्योंकि हमें बहुत सारा element of cost identify करना है हर department के लिए और एक particular job के लिए हर अलग-अलग job के लिए हमें identify करना है तो यह क्या हो जाता है बहुत ज्यादा expensive हो जाता है और second point में है क्योंकि हमारा clerical work बहुत ज्यादा हो जाता है तो जो manual errors है error होने की chances हमारे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं so third point में क्या बोल रहा है कि जो भी हम लोग cost ascertain करते हैं they are historical as they are compiled after incidence although वो सबको हम लोग बहुत ही promptly compile कर रहे है still क्योंकि वो incidence के बाद compile हो रहा है so they are historical in nature fourth point में बोल रहा है the cost compiled under job costing system it represents the cost incurred under actual conditions हां हम लोग जब job costing करते हैं किसी एक unit के लिए तो obviously वो जब unit बन जाता है वो उसके actual conditions को देख कर ही हम लोग उसका costing करते हैं तो यह जो system it does not have any scientific basis जैसे हम लोग material हो गया या फिर labor हो गया उसको हम लोग apportion कर लेते थे इस case में वो करना difficult हो जाता है so this is one of the limitations of job costing I hope आपको यह छोटा सा class पसंद आया होगा और जो भी advantages of job costing है और limitations of job costing है यह आपको अच्छे से समझ में आ गया है यह video को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और मेरे channel the twisted olive को subscribe करें अज़िड़ं मेंकोशनी आपको हमार करें